फ्रेंड्स, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक आपका एक मच डिमांडेड और one of the favourite topics रहने वाला है, क्योंकि आज मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ top three south action thriller movies जो आपके होश उड़ा देंगी। इन मूवीज को IMDb की तरफ से भी काफी अच्छी रेटिंग्स मिली हैं। इन सभी मूवीज में आपको देखने को मिलेगा जबरदस्त action के साथ अच्छा खासा thriller एक्सपीरियंस भी। तो चलिए वीडियो को बिना देरी किए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फ्रेंड्स, हमारी लिस्ट में सबसे पहले आती है साल 2022 में रिलीज हुई एक जबरदस्त action thriller movie Etharkum Thuninthavan. ये एक तमिल लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को IMDb की तरफ से 6.4 आउट ऑफ 10 की अच्छी रेटिंग्स मिली हैं और 83% गूगल यूजर्स ने इस फिल्म को लाइक किया है। मूवी में लीड रोल निभाते हमें नजर आते हैं प्रियंका मोहन, सूर्या और विनय राय जैसे और भी कई सारे स्टार्स। मूवी की कहानी के बारे में बात करें तो कहानी शुरू होती है कन्नाबिरन नाम के एक लड़के द्वारा किए हुए सीरियल मर्डर केस से, जिसमें कन्नाबिरन के पिता को छोड़कर घर और गांव में कोई भी नहीं मानता कि उसमें हत्या करने की क्षमता है। आखिरकार एक वकील जो लोगों को अन्याय दिलाने का काम करता है वो कन्नाबिरन की मदद करने के लिए आगे आता है। आगे कहानी में कन्नाबिरन के गांव के एक पड़ोसी दुश्मन गांव को दिखाया गया है, जिसका मुखिया इनबा नाम का एक व्यक्ति है जो अपने साथियों के साथ मिलकर गांव की लड़कियों का शोषण करता है। जब कन्नाबिरन उन्हें रोकने की कोशिश करता है तो इनबा गुस्से में आकर उस पर ये सारी हत्याओं के मामले डलवा देता है। अब आगे कहानी में देखना काफी थ्रिल प्रोवाइड करने वाला रहता है कि आखिर कन्नाबिरन अपने आप को निर्दोष कैसे साबित करेगा और साथ ही वकील के साथ मिलकर सभी पीड़ित लड़कियों को इंसाफ कैसे दिलाएगा। अच्छी मूवी है फ्रेंड्स, जिसे आप एक बार जरूर एंजॉय कीजिए। तो अगर आप भी इस मूवी को देखने में इंटरेस्टेड हैं तो इसे YouTube पर हिंदी डब में एंजॉय कर सकते हैं। मूवी आपको बिल्कुल भी निराश नहीं करेगी। फ्रेंड्स, हमारे चैनल Vi Filmy को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी जरूर प्रेस करें। नेक्स्ट फ्रेंड्स, हमारी लिस्ट में नंबर टू मूवी है साल 2021 में रिलीज हुई एक must watch south action thriller movie Ajagajantharam. ये एक मलयालम लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को IMDb की तरफ से 6.7 आउट ऑफ 10 की अमेजिंग रेटिंग्स मिली हैं और 89% गूगल यूजर्स द्वारा इस फिल्म को लाइक किया गया है। मूवी की कास्ट में हमें नजर आते हैं एंथनी वर्गीस, अर्जुन अशोकन और सिनोज वर्गीस जैसे और भी कई सारे टैलेंटेड एक्टर्स। मूवी की कहानी के बारे में बात करें तो कहानी में अरंजली नाम का एक गाँव दिखाया गया है जहां एक मंदिर में बहुत बड़ा उत्सव होने जा रहा है। यहाँ के युवा नशीली दवाओं और शराब के नशे में धुत हैं। लाली नाम की एक लड़की जो हाथी बेचती है, अपने हाथी के साथ उत्सव में हिस्सा लेने के लिए अरंजली गांव पहुंच जाती है। लाली में बहुत अहंकार है, लेकिन कहानी में एक action भरा ट्विस्ट तब आता है जब एक ग्रामीण लाली के साथ अहंकार पूर्वक बुरा व्यवहार करता है। अब स्थानीय गांव वालों और हाथी संचालकों के बीच टकराव और अहंकार की लड़ाई छिड़ जाती है। अब आगे कहानी में देखना काफी एंगेजिंग रहता है कि इन दोनों गुटों में से किसकी जीत होगी और किसकी हार। काफी अच्छी मूवी है जो आप जरूर पसंद करेंगे। अच्छे खासे action सीन्स हैं जो मूवी को भरा हुआ बना देते हैं। ये मूवी आप YouTube पर हिंदी डब में एंजॉय कर सकते हैं। मूवी आपको बिल्कुल भी बोर नहीं होने देगी। और अब फ्रेंड्स फाइनली हमारी लिस्ट में नंबर वन मूवी है साल 2023 में रिलीज हुई एक do not miss south action thriller movie August 16 1947। ये एक तमिल लैंग्वेज की फिल्म है जिसे हिंदी में भी सेम नाम से ही डब किया गया है। मूवी को IMDb की तरफ से 7.1 आउट ऑफ 10 की बेहतरीन रेटिंग्स मिली हैं और 80% गूगल यूजर्स ने इस फिल्म को लाइक किया है। मूवी में अपनी शानदार एक्टिंग के साथ हमें नजर आते हैं रेवती शर्मा, गौतम कार्तिक, जेसन शाह और पुगस जैसे और भी कई सारे सुपर्ब एक्टर्स। अब बात करें मूवी की बेसिक स्टोरी लाइन के बारे में तो कहानी काफी अच्छी है जिसमें सेंगर नाम के एक गांव को दिखाया गया है जिस पर अंग्रेज अफसर रॉबर्ट क्लाइव हुकूमत करता है और लोगों को ये नहीं पता लगने देता कि देश आजाद होने वाला है, क्योंकि ये कहानी आजादी से चार दिन पहले की है। वो यहाँ के लोगों पर जुल्म करता रहता है। अंग्रेज ऑफिसर लड़कियों और औरतों को अपनी हवस का शिकार बनाता है और जुल्म के डर से स्थानीय लोग भी चुप हैं। जब इस ऑफिसर के जुल्म की हद पार हो जाती है तब गांव में धीरे-धीरे लोगों के भीतर साहस पैदा होता है। जब इस ऑफिसर के जुल्म की हद पार हो जाती है तब गांव में धीरे-धीरे लोगों के भीतर साहस पैदा होता है और सालों की गुलामी सहने वाले गांव के लोग अंग्रेजों के खिलाफ आवाज उठाते हैं। और खास बात तो ये है कि रॉबर्ट के खौफ से लोगों को ये तक नहीं पता चल पाता कि वह आजाद हो चुके हैं। लोगों को ये जानकारी तब मिलती है जब वो रॉबर्ट को पूरी तरह हरा देते हैं। मूवी में कुछ जबरदस्त action सीन्स हैं जो मूवी को नेक्स्ट लेवल बना देते हैं और एक्टिंग की बात की जाए तो वो भी कम नहीं है। तो ओवरऑल काफी शानदार मूवी है जिसे आप बिल्कुल भी मिस मत कीजिए और इसे जल्द से जल्द YouTube पर हिंदी डब में एंजॉय कर लीजिए। मिस करने वाली मूवी बिल्कुल भी नहीं है फ्रेंड्स। तो ऐसी ही और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। कल फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।